हेलो दोस्तों, बहुत सो फिने शेयर बजार में आपके एक बफिर से स्वागत है, आज हम एक ऐसे शेयर से लिट्रीट बाते करने वाले हैं, जिसका जो की small cap company का share है और जिसका future काफी bright में ज़राता है, ऐसा रखता है कि वो आने वाले सालों में, 5 साल, 10 साल, 15 सालों में, might be वो एक large cap company बन सकती है, क्योंकि जिस तरीके का उसका business है, तो उस तरीके से हम कह सकते हैं कि वो शेयर, definitely वहां तक पोच सकता है, इतनी काभिलियत रखता है sales में, उसकी balance sheet भी इस तरीके से नजर आती है, तो आइए इससे लेटी बाते कर लेते हैं, उससे fundamentalist थोड़ा सा जान जब जब नजर आएगी, जैसे कि अभी आप देख रहे है market, last week तो पूरे market गिरी थी, बट फिर भी ये share positive आपको रिटाज दे रहा था, यहां पर 1 month की बात करें, तो 1 month में भी लगबग सेम इसी एक consolidation phase में चलता है, 6 month की बात करें, तो देखिए small cap company है, तो मैं जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, small cap company में बहुत ज़्यादा volatility होती है, तो इस वज़े से यहां पर share आपको volatile होता हुआ नजर आ रहा है, बहुत ज़्यादा, और अभी pandemic से पहले की बात की जाए, तो pandemic से पहले ये share लगबग 600 रुपे के आसपस चलता था, pandemic में ये share लगबग 362 पे आ गया था और इसी फेज में अभी देखिए, continuously चलता रहा है, but due to pandemic है, okay, इसके पीछे भी मैं आपको reason बताऊंगा क्योंकि इस company का जो business है, जब वो business हो ही नहीं रहा, इसलिए ही यहां पर चल रहा है, जैसी business start हो जाएगा, तो definitely यहां पर ये companies आपको definitely आगे की तरह बढ़ पर रिश्टर हुए, कुछ जादा सानी हुए, 2017 में एक company list हुई थी, और 2017 से list होके तो उसी consolidation phase में चलती आ रही है, company grow कर रही थी, but grow अभी यहां पर pandemic बीट में यहां पर गिरी भी थी, क्योंकि 2018 में काफी सारी companies यहां पर गिरती भीने चल आई थी, तो इस वज़े से company यहा यहां पर अगर देखें, तो यहां पर company यहां पर अफतार पकड़ी थी, but अब क्या हो गया, कि यहां पर आगया, pandemic और pandemic की वज़े से यहां पर, companies बंद पड़ गई, जिसका यह business हा, business completely बंद हो गया, इस वज़े से यहां पर आपको, यह गिरती भी नजर आ रही है, but definitely यहा पूरी काभिलियत रखता है कि यह शेयर आने वाले कुछ टाइम में इतना डबल तो definitely हो जाएगा, तो यह एक यह शेयर था, तो इस के इलेटी यहां चाट पैटन मैंने आपको शो किया, इसके परफॉर्मेंस की बात कर रहे है, तो 52 वीक लोग देखिए, 322 ही है, आसपास की यहां पर डिलीवरी उठाई गई है, और इसके अलावर में आपको दिखा देता हूं, कंपनी इंफोर्मेशन में, तो कंपनी का जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है, एक पर शेयर होल्डिंग पैटन हम दुबारा देखेंगे, यहां पर अभी देखेंगे, तो अभी इस वज़े से भी हां पर शेयर की वज़े में गिरावट आपको दिख रही होगी, बट वो गिरावट जस्ट विकाज अप्लिट थी, और डिविडेंट दो जार अटरा में दो बार डिविडेंट, 2019 में एक बार 2020 में दो जार बीस में प्लेट, एस वेल अज डिविडेंट तो कोई गलत नहीं होगा, इसे हम नेगलेक्ट कर सकते हैं, यहां पर देखे फॉल्डर जैसे कि यहां पर आपको प्रमोटर की होल्डिग मैजर आ रही है, जून तक 74.33 दी, मार्च में भी 74.33 दी, तो यही अभी बट इसमें कुछ चेंज इस हुए है, वह मैं दूसरी शी 11.1 है, जो अभी यहां पर 74.33 क्योंकि यहां पर अभी अपडेट नहीं हो है, मैंने कंट्रोल की साइट पर, तो स्लाइटली प्रमोटर से अपनी होल्डिग कम करी है, और यहां पर कोई भी थोड़ी सी कंपनी ने शेयर अभी 0.20% के शेयर प्लैस किये, फॉर इंवेस्टर काफी अगर मिचल फंट की बात किया, तो मिचल फंट नहीं पर अपनी सेदार 6.42 की डगड़क किया, और मिचल फंट में भी अगर हम देखे और अधर्स देखिए, अधर्स हमेशा जब गलत स्टॉक होते हैं, तो यहां पर भागते हैं, अच्छे स्टॉक यहां पर इंक्र डिटेल इंवेश्टर के वाल 1.86% ही यहां पर इसे दारी रखते हैं, और यहां पर देखिए अच्छे अच्छे गूप, कोटैक, स्मॉल कैप, अधित्या बिलासन, स्मॉल कैप, ओके तो यह जितने अधित्या बिलासन, लाइफ, कोटैक, स्मॉल कैप उन्ट, इन्हों ने इन्वेश्ट कर रखे हैं, लेक्सा फोर थाउजंट ओफ शेर्स यहां पर खरीद के रख रखे हैं, तो यहां पर आप देख सकते ही, कंपनी का बिजनस किस तरीके से हैं, as well as अगर बैलन शीट की बात की जाए, बैलन शीट में आपको दुबारा दिखाऊंगा, फिर भी 63% की, बट अगर इसके साथ साथ हम ऐसेट की बात करें, तो कंपनी के ऐसेट भी continuously increase होते जा रहे हैं, तो आप देखेंगे ना यहां पर, तो 502, 894 था, 1102, 1548 और अभी देखें, 1821.32, तो कंपनी ऐसेट में खर्च कर रही है, तो इसलिए बारेंगी यहां पर होना लाजमी है, अगर बात की जाए, current investment की कोई investment नहीं है, बट cash and cash flow की बात की जाए, तो अलग बग 100 करोड रुपे का company बस cash and cash flow है, तो balance sheet भी ठीक ठाक ही, यहां पर हमें नजर आ रही है, अब एक बार पूरा का पूरा देख लेते हैं, यहां पर, देखें, जो इस company में जिसमें business करती ह है, okay, जैसे मैंने अब को बता देख, small cap company है, market capital, केवल, 5434 करोड रुपीज का है, मतलब 5434 करोड रुपे गा, और अगर stock का P.E. ratio की बात की जाए, तो 22.6 का P.E. ratio है, big value 109 रुपे है, और अगर ROCE की बात की जाए, return on capital employment की बात की जाए, तो 18.2% की, ROCE होता क्या है, तो company का अगर 100 रुपे है, तो 100 रुपे से company कितना कमा रही है, उसको हम ROCE कहते है, मतलब जितना company का वास cash flow है, जितना cash है, उससे कितना लगवा, 18.2% का यहाँ पर company कमा लेती है, तो काफी अच्छा यहाँ पर आपको यह नजर आ रहा है, ROCE, इसके लावा हम company के और भी प्राउस क यहाँ पर देखिये, company has reduced debt, तो company ने अपना जो कर जाए, वो continuously कम करते है, और इसके लावा बात की जाए, CAGR, CAGR मतलब अगर हम बात की जाए, compound annual growth rate, तो कितना है, 36.17%, अच्छे अच्छे companies का नहीं होता, बट इसका CAGR, 36.17% का है, जो की काफी अच्छा है, और कौन की बात की जाए, तो लगबाद company, जो cost of borrowing है, वो हाई होती हुए, हमें नजर आ रही है, यही cons है, but company के asset भी grow हो रहे है, इसमें हम कहने सकते है, तो इसलिए, इसे अगर नगली नगली भी करते है, तो चलेगा, तो company काफी अच्छी हमें नजर आ रही है, quarterly result की बात की जाए, तो अगर हम देखें आपर continuously, अभी जासे कि last year, 2, March में भी 210 थे, अभी 210 थे, अभी 2158 करोर रूपीज के होती है, sales के मामले में company अच्छी है, अगर EPS की बात की जाए, तो अगर निक पर share company का लगपक 7.32 है, जो की पिछले quarter में 3.89 था, profit and loss की यहाँ पर अगर हम बात कर लेते ह है, अगर देखें, जैसे कि मैं आपको reserves बता रहा था है, तो यहाँ पर updated reserves है, तो reserves company के पास leverage बढ़ते हुए नजर आएंगे, आपको 15.24, borrowing भी यहाँ पर company देखें, जैसे कि यहाँ पर, क्योंकि अदर अग update था, वो updated नहीं था, तो यहाँ पर update अगर हम देखें, तो यहा यहाँ पर चीज में तो यहाँ पर देखेंगा, यहाँ पर चीज में अच्छा प्रफॉर्मस करते हैं, तो इस company की तरफ हम नजर बना के लग सकते हैं, तो यहाँ पर भी आप देखेंगा, slightly shareholder pattern यहाँ पर चेंज हुआ है, प्रमोटर्स ने थोड़ी सी सिदारी अपनी कम करी है, तो अभी 74.333 से 73.71% की इस सिदारी यहाँ पर share company के प्रमोटर्स की रह गई है, तो हर चीज के मामले में company का अपी अच्छी नजर आ रही है, एक अब मैं आपको company का दिखा देता हूँ कि company कौन सी है, तो company यहाँ पर है, security and intelligence service India Limited, तो SIS एक company है, तो company किस तरीकी company है, वो उसके बारे बात करूँगा, आपने देखा भी होगा, SIS के अब बड़े बड़े आपने वैंस देखी होगी, जो की cash deposit करती है, बड़े इसके बात कर अब यहाँ पर देखिया, अब एक चीज़ और देखाना चाहता हूँ आपको, यहाँ पर news है, SIS, share climb 12%, मदलब अगर पांस दिन की बात करें, तो मदलब काफी अच्छा यह share climb हो गया, 12% और quarter 2 के profit में इसके कितने जंप होई है, जब इसका result आया तो तो अब लगबो 42% का आपर, वो quarter 2 के profit में जंप देखी गई है, जोगी काफी अच्छी बात है, एक छोटी सी small cap company, तो इसलिए मैं कह रहा था, यह future में जाके large cap company बन सकती है, as well as, अब एक बर देख लेते हैं, company है क्या, तो देखिये, SIS के आपने वो देखियोंगे, देखिये, intelligent, मतलब जैसे की आप नाम देख रहे हैं, security and intelligence, security and intelligence से related ही काम करते है, तो यह काम क्या करती है, यह guards प्रवाइड करती है, यह cameras लगाती है, तेखिये, SIS के आपर truck दिख रहा है, यह van दिख रहा है, यह van क्या क्या दिख रहते है, cash वगाई ट्पोज़गाती है, अब यहाँ पर different companies होती है, त जैसे कि मैंने बताया था, यहाँ पेंडामिक, पेंडामिक में जब companies ही बंद हो गई थी, तो गार्ट का business ही बंद हो गया था, तो यहाँ पर आपको गरावट होनी, दिखनी लाजमी रहेगी, तो इसी वज़ए से यहाँ पर शेयर देखिये, अभी तक companies ज्यादा तार open न में, तो यहाँ पर यहाँ business हो गया, अगर मैं आपको clients दिखा दूं कि company के clients कोन है, तो आप देखेंगे कि बड़ी-बड़ी company, जैसे कि Airtel, तो यह सारे-सारे इनके clients है, बड़ी-बड़ी, जितनी companies है, Airtel हो गई, और बहुत सारी companies है, तो यह इसके clients है, और market में यह lead भी करती है, इसमें, देखेंगे हैं आपर our clients, तो देखें, infrastructure में भी यह काम करती है, infrastructure में भी ओविस की बात है, security की जरूत पड़ती है, और अगर यह किस-किस में काम करते है, power, telecom, transportation, aviation, port and logistic, real estate and ownership, educational institution, health care, की हर जग यही तो security guard की जरूत होती है, cameras की जरूत होती है, तो इनके सब्सक्राइब अच्छाए अच्छाए इनके सब्सक्राइब के लिए, security camera, surveillance के लिए जो camera is used होती है, उसे बनाने बाल यह company, client देखें है, ATL, TATL, Delhi Metro, तो इनके सब्सक्राइब अच्छाए इनके अच्छाए इनकी customer भी है, तो इस नजर यह से अगर अगर देखे कंपनी का debt reduce हो रहा है, तो हर मामले में company अच्छी नजर आ रही है, और कोई negligible प्लैस कर रहा है, तो अगर बात की जाए, कुछ टहन किया आने वाले जैसे कि India infrastructure में बड़ा होता जा रहा है, हर चीज में बड़ा होता जा रहा है, तो आने वाले टाइम में यह company बहुत अच् financial advisor से एक बाग confirm कर सकते हैं, और जैसे कि मैंने आपको बता है, बड़े-बड़े mutual funds ने यहाँ पर अपनी हिससेदारी इस company में ले रखी है, तो आप इस share की तरफ नजर बना सकते हैं, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, मेरा effort अच्छा लगा हो तो kindly इस वीडियो को like करे, comment करे, share करे family friends के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो बनाता रहूं, और as well as हमारे इस चैनल को, boss of इंगे शेर बजार को subscribe करें दोस्तों, ताकि आपको मेरा यहाँ पास support हो सके हो, और मैं आपको इस तरीके की वीडियो शेर बजार से लेटे लाता रहूं और आपको update करता रह करेंस